नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं Bihar की अब तक की बड़ी खबरों को। सुबह सुबह आज हिला Bihar. Bihar की राजधानी Patna सहित कई जिलों में सुबह सुबह कंपन महसूस की गई है। Bihar में बुधवार की सुबह Nepal से सटे जिलों में कंपन महसूस की गई। Bihar के सहरसा, Champaran, Muzaffarpur में धरती कांपी है। सुबह पाँच बजकर चार मिनट पर पाँच दशमलव तीन तीव्रता के कंपन महसूस किए गए हैं। Kathmandu के पास दस किलोमीटर नीचे भूकंप का केंद्र था। मिली जानकारी के अनुसार कंपन का केंद्र Nepal बताया जा रहा है। Nepal के Seismology Center ने बताया है कि आज सुबह पाँच बजकर उन्नीस मिनट पर भूकंप का झटका महसूस किया गया। भूकंप का केंद्र Kathmandu घाटी के Sindhupalchowk जिले के समूचे इलाके में बताया गया है। ये झटका उत्तर Bihar के कुछ इलाकों में भी महसूस किया गया है। नेपाली अखबार के मुताबिक Nepal में एक बार फिर से भारी कंपन महसूस की जा सकती है। शोधकर्ताओं ने दावा किया है कि Nepal में दो हज़ार पंद्रह की तरह कंपन दोबारा इस साल आने की उम्मीद बढ़ गई है, क्योंकि जमीन के अंदर अजीबोगरीब आवाजें आ रही हैं। मकान मालिकों को किराएदार के नाम पर लगाना होगा नया मीटर। किराएदारों का अलग मीटर या सब मीटर लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। ऐसा नहीं करने वाले मकान मालिकों पर अब विभाग सख्ती से पेश आएगा। कोई भी मकान मालिक को अपने हिस्से की बिजली किराएदार को बेचने का अधिकार नहीं होगा। ऐसा पाए जाने से बिजली कंपनी उनके खिलाफ सख्ती से पेश आ सकती है। जानकारों के माने तो उपभोक्ता बिजली का इस्तेमाल सिर्फ अपने लिए कर सकता है। ऐसे में मकान मालिक अगर बिना लाइसेंस के किराएदारों को सब मीटर लगाकर बिजली बेचते हैं तो Bihar विद्युत विनियामक आयोग ऐसे मकान मालिकों पर सख्ती से पेश आएगा। इसके साथ ही बिजली कंपनी के मुताबिक किराएदारों का रेंट अग्रीमेंट के आधार पर बिजली का नया कनेक्शन दिया जा रहा है। कंपनी का कहना है कि ऐसा कदम उठाने से किराएदारों के नाम से नया कनेक्शन लेना होगा। हालांकि एक्ट के अनुसार बिजली बिल का भुगतान किए बगैर किराएदार मकान खाली करके चले जाते हैं तो उनकी बकाये की जिम्मेदारी मकान मालिक को ही देनी पड़ेगी। इक्कीस सितंबर को चलाएगा बीस जोड़ी नई क्लोन ट्रेन। रेलवे ने इक्कीस सितंबर को बीस जोड़ी नई क्लोन ट्रेन चलाने का फैसला लिया है। साझा की गई जानकारी के अनुसार इसमें से अधिकांश ट्रेनें Bihar को जोड़ने वाली होंगी। इक्कीस सितंबर से इसका परिचालन शुरू हो जाएगा, जिसमें अग्रिम आरक्षण की अवधि दस दिनों की होगी। यह मौजूदा विशेष ट्रेन और श्रमिक ट्रेन के अलग होगी। इसके लिए आरक्षण उन्नीस सितंबर से शुरू हो जाएगी। बीस जोड़ी ट्रेन यानी चालीस ट्रेन में से उन्नीस जोड़ी ट्रेन में हमसफर कुछ होंगे। इसके साथ ही उनका किराया भी Humsafar train के बराबर होगा, जबकि एक ट्रेन नई दिल्ली से लखनऊ के बीच जनशताब्दी कोच पर चलेगी और उसका किराया जनशताब्दी की तरह ही होगा। रेल मंत्रालय ने मंगलवार को इन बीस जोड़ी यानी कि कुल चालीस ट्रेन का ब्यौरा जारी कर दिया है। इनके स्टॉक सीमित होंगे और ये सभी ट्रेनें पूरी तरीके से आरक्षित श्रेणी की होंगी। खुशी के मामले में Bihar आया पच्चीसवें नंबर पर। देश की पहली हैप्पीनेस इंडेक्स की सूची जारी कर दी गई है, जिसमें मिजोरम, पंजाब, अंडमान निकोबार तीन सबसे खुशनुमा राज्य बताए गए हैं। बड़े राज्यों में पंजाब, गुजरात और तेलंगाना अव्वल है। वहीं छोटे राज्यों में मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश शीर्ष पर है। Bihar को पच्चीसवां रैंक मिला है। दूसरे नंबर पर पंजाब है और वहीं Bihar से शून्य दशमलव दो एक अंक पीछे है। पंजाब का इंडेक्स तीन दशमलव पाँच दो प्रतिशत है और Bihar का तीन दशमलव तीन एक प्रतिशत है। कोविड नाइन्टीन में की गई स्टडी में छत्तीसगढ़ सबसे निचले पायदान पर है। आईआईटी में प्रोफेसर राजेश पिलानिया के नेतृत्व में मार्च दो हज़ार बीस से जुलाई दो हज़ार बीस के बीच की गई यह शोध है। आपको बता दें, इस खुशी के पैमाना मापने के लिए पांच पैरामीटर पर लोगों से जानकारी ली गई थी, जिसमें काम संबंधी मुद्दे जैसे आय और ग्रोथ, पारिवारिक संबंध और दोस्ती, शारीरिक और मानसिक सेहत, सामाजिक मुद्दे और परोपकार, धर्म और आध्यात्मिक जुड़ाव, खुशी का पैमाना मापने के लिए पांच पैरामीटर पर लोगों से जानकारी ली गई है। बेरोजगारी का मुख्य मुद्दा बनाने में जुटा विपक्ष। महागठबंधन बेरोजगारी को राज्य के विधानसभा चुनाव में मुख्य मुद्दा बनाने में जुट गए हैं। दोनों मुख्य दल राजद और कांग्रेस के नेता इस मुद्दे पर अपने अपने आंकड़ों को पेश कर रहे हैं। सत्ता पक्ष को घेरने के लिए ताबड़तोड़ बयानबाजी अभी भी जारी है। इसके साथ ही राजद की तरफ से नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav का भाषण सिर्फ बेरोजगारी के मुद्दे पर ही रहता है। वहीं जिला स्तरीय कांग्रेस वर्चुअल क्रांति महासम्मेलन में राष्ट्रीय स्तर नेता हो या राज्य स्तरीय, सब बेरोजगारी पर सरकार को जरूर कटघरे में खड़ा करते हैं। आगामी Bihar विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस पार्टी के घोषणा पत्र को देश का सबसे युवा घोषणा पत्र बनाने की कवायद चल रही है। युवाओं का विश्वास दिलाया जा रहा है कि कांग्रेस का हाथ युवाओं के साथ है। यह भी बताने की कोशिश की जा रही है कि कांग्रेस सिर्फ सरकारी रिकॉर्ड नहीं बल्कि रोजगार के लिए विकल्प भी तलाशने में युवाओं की मदद करने वाली है। Bihar में इंटरनेट और मोबाइल यूजर की संख्या केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री ने की साझा। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री Ravi Shankar Prasad ने Bihar में इंटरनेट मोबाइल यूजर की संख्या जारी की है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि Bihar में साल 2014-15 में इंटरनेट का इस्तेमाल करने वालों की संख्या 80 लाख थी, जो अब बढ़कर के तीन करोड़ तिरानवे लाख पहुंच गई है। इसी प्रकार साल 2014-15 में Bihar में चार करोड़ बीस लाख के पास मोबाइल यूजर थे, जिसकी संख्या बढ़कर छह लाख से अधिक हो गई है। प्रधानमंत्री द्वारा Bihar के लिए 543 करोड़ की योजनाओं के उद्घाटन और शिलान्यास के मौके पर उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उक्त बातें कही हैं। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री जी, आपकी अगुवाई में Bihar का समग्र विकास हो रहा है और आपके आशीर्वाद मिलता रहा तो Bihar सरकार विकास के कार्य में निरंतर सक्रियता के साथ आगे भी काम करती रहेगी। निर्वाचन आयोग की उच्च स्तरीय टीम चुनाव की तैयारियों से है खुश। कुछ ही दिनों पहले Bihar दौरे पर पहुंची निर्वाचन आयोग की टीम Bihar में जारी विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारियों से संतुष्ट नजर आई है। आयोग के अधिकारियों ने साफ तौर पर कहा है कि दो दिवसीय दौरे के क्रम में कोरोना की चुनौतियों को प्रशासन चुनावी तैयारियों के बीच समझ रही है। आयोग की उच्च स्तरीय टीम में शामिल उप निर्वाचन आयोग के चंद्रभूषण कुमार और उप निर्वाचन आयुक्त सुदीप जैन ने दो दिवसीय दौरे के क्रम में मंगलवार को भागलपुर बोधगया में जिला निर्वाचन पदाधिकारी, सह जिलाधिकारी एवं पुलिस अधीक्षकों के साथ बैठक की थी, जिसके बाद शाम में Patna लौटकर मुख्य सचिवालय स्थित सभागार में Bihar के मुख्य सचिव दीपक कुमार एवं अलग विभाग के प्रधान सचिव के साथ उच्च स्तरीय बैठक की गई थी। इसके साथ ही टीम के निर्देश के अनुसार चुनावी बैठक में सौ से अधिक लोगों को शामिल नहीं किया गया था। Bihar में आज से घर घर जाकर कृमिनाशक की खुराक देने की मुहिम होगी शुरू। कोविड 19 के माहौल के बीच Bihar के 25 जिलों में घर घर जाकर तीन करोड़ पचहत्तर लाख बच्चों को कृमिनाशक दवा की खुराक दी जाएगी। बच्चों के स्वास्थ्य हित और स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बुधवार को यह मुहिम शुरू की जाएगी। विभाग ने इसके लिए पूरी तैयारी कर ली है। सोलह सितंबर से उनतीस सितंबर तक इस मुहिम को चलाया जाएगा। राज्य स्वास्थ्य समिति के अनुसार कृत्रिम नाशक दवा की खुराक एक से उन्नीस साल तक के लड़के और लड़कियों को दी जाएगी। यह कार्यक्रम उनतीस सितंबर तक जारी रहेगा। शत प्रतिशत लक्ष्य प्राप्त करने का निर्देश भी दे दिया गया है ताकि कोई भी इस अभियान से छूट ना सके। इसके साथ ही आशा कार्यकर्ता घर घर जाकर कृत्रिमनाशक की खुराक देंगे। पहले कृत्रिमनाशक दवा की खुराक देने के लिए राज्य के दो दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन किया जाता था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण इस बार चौदह दिनों का कार्यक्रम निर्धारित किया गया है।
Tej Pratap Yadav को रांची पुलिस जल्द भेजेगी नोटिस। Bihar के पूर्व मंत्री Tej Pratap Yadav को राज्य पुलिस Bihar के पूर्व मंत्री Tej Pratap Yadav को रांची पुलिस जल्द ही नोटिस भेजने वाली है। मेरी जानकारी के अनुसार बिना अनुमति के राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव से मिलने पहुंचे Tej Pratap Yadav को लॉकडाउन का उल्लंघन करने के लिए नोटिस भेजा जाएगा। जानकारों की माने तो यह नोटिस सीआरपीसी की धारा चार सौ छह के तहत भेजी जाएगी। इस मामले की जांच की जिम्मेवारी सिटी डीएसपी अमित कुमार को दे दी गई है। आपको बता दें, Tej Pratap Yadav के खिलाफ रांची के चुटिया थाने में मामला दर्ज करवाया गया था, जिसके बाद अट्ठाईस अगस्त को धारा एक सौ अट्ठासी, दो सौ उनहत्तर, दो सौ सत्तर और चौंतीस के तहत मामला दर्ज किया गया था। रांची पुलिस के अनुसार Tej Pratap Yadav का पक्ष जानने के लिए उन्हें नोटिस भेजा गया है। Tej Pratap Yadav के द्वारा नोटिस का जवाब मिलने के बाद पुलिस इस मामले में आगे कोई कदम बढ़ाएगी। Bihar दौरे से जाते जाते Devendra Fadnavis ने कही अहम बात। Bihar चुनाव के प्रभारी बनाए गए महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis ने अपना पहला दौरा पूरा कर लिया है। पिछले दिनों Bihar दौरे पर आए Devendra Fadnavis ने कई जिलों में अलग अलग चुनावी तैयारियों की समीक्षा की, लेकिन मंगलवार को अपना दौरा खत्म करते करते Patna विधानसभा चुनाव में उम्मीदवारों को लेकर बड़ी बात कह गए, जिसके तहत उन्होंने साफ तौर पर कहा कि विधानसभा चुनाव में आखिर भाजपा के उम्मीदवारों को टिकट नहीं दी जाएगी। उनकी पार्टी दागी छवि वाले उम्मीदवारों को टिकट नहीं देगी। भाजपा Bihar में दागी विधायक मुक्त राजनीति के लिए आगे बढ़ रही है और इसलिए पार्टी ने तय किया है कि इस बार किसी भी दागी विधायक या नेता को उम्मीदवार घोषित नहीं किया जाएगा। वहीं Devendra Fadnavis के इस बयान से ऐसे दावेदारों के लिए मुश्किल बढ़ गई है जो बाहुबल और धनबल के बूते भाजपा का टिकट पाने की आस लगाए बैठे थे। एसबीआई में एटीएम से पैसे निकालने का बदला नियम। एसबीआई ने अपने ग्राहकों की सुरक्षा को लेकर नियमों में बदलाव किया है, जिसके तहत एसबीआई ने डेबिट और एटीएम कार्ड से पैसे निकालने में हो रही गड़बड़ियों पर लगाम लगाने के लिए देश की सबसे बड़ी बैंक एसबीआई ने यह फैसला लिया है। इसके तहत अब एटीएम से दस हजार या इससे अधिक राशि निकालने पर दिन में भी ओटीपी की आवश्यकता होगी। अभी तक सिर्फ रात में आठ बजे से सुबह आठ बजे तक इसके रकम निकालने पर ओटीपी की जरूरत होती थी। यह व्यवस्था आगामी अठारह सितंबर से देश भर में लागू हो जाएगी। इसके साथ ही बैंक ने अपने सभी ग्राहकों से मोबाइल नंबर अपडेट करवाने को कहा है। जानकारी के मुताबिक बैंक ने अपने एटीएम की सुरक्षा प्रणाली का और मजबूत करने और ग्राहकों की सुरक्षा के लिए ऐसा किया है। Tejashwi Yadav ने एक बार फिर से शुरू की पास्ट पॉलिटिक्स। आगामी विधानसभा चुनाव से पहले Tejashwi Yadav ने एक बार फिर से पुरानी बातों को निकालना शुरू कर दिया है। इसी क्रम में नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने हाल ही में केंद्रीय मंत्री Ravi Shankar Prasad के उस ट्वीट का जिक्र किया है जो उन्होंने छह साल पहले किया था और तंज कसा है और मुख्यमंत्री Nitish Kumar की सरकार को निशाने पर भी लिया है, जिसके तहत उन्होंने Ravi Shankar Prasad के आठ नवंबर दो हज़ार चौदह के ट्वीट पर सवाल उठाया है। दरअसल यह ट्वीट Ravi Shankar Prasad ने साफ तौर पर कहा था कि भागलपुर दरभंगा में सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क की स्थापना की जाएगी। Tejashwi Yadav ने छह साल पुराने मुद्दे को उठाकर सरकार का घेराव किया है। Tejashwi Yadav ने ट्वीट करके लिखा कि छह साल हो चुके हैं साहब, शीघ्र की परिभाषा क्या होती है? पंद्रह साल में Nitish Kumar जी और Bihar भाजपा ने मिलकर युवाओं को भ्रम में डालने और ठगने के अलावा कुछ नहीं किया है।
डीन जोनस ने महेंद्र सिंह धोनी को all time top five Indian players में चुना। पूर्व ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी और मशहूर कमेंटेटर डीन जोनस ने महेंद्र सिंह धोनी को लेकर बड़ी प्रतिक्रिया जाहिर की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि एम एस धोनी उनके ऑल टाइम टॉप फाइव भारतीय खिलाड़ियों में हमेशा शामिल है। हाल ही में मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी के शांत स्वभाव और उनके अनुशासन की भी तारीफ की है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि एम एस धोनी की सबसे बड़ी क्वालिटी यही है कि वो शांत स्वभाव के हैं। महेंद्र सिंह धोनी मैदान में ज्यादा इमोशंस नहीं दिखाते, लेकिन विरोधी टीम से दो कदम आगे रहते हैं। धोनी की रणनीति की तुलना करते हुए उन्होंने बताया कि एक प्लान बनाते हैं और विरोधी टीम की गलती का इंतजार करते हैं। उन्होंने कहा कि एम एस धोनी कैप्टन कूल है। हालांकि चौदह महीने से महेंद्र सिंह धोनी ने क्रिकेट नहीं खेला है। देश में पिछले चौबीस घंटे में नब्बे हजार से ज्यादा मामले आए फिर सामने। देश में पिछले चौबीस घंटे में नब्बे हजार एक सौ तेईस नए मामलों की पुष्टि की गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार लगातार नब्बे हजार से ज्यादा मामलों की पुष्टि की जा रही है। इसी दौरान बारह सौ नब्बे संक्रमित लोगों की जान चली गई है। आपको बता दें, लगभग ग्यारह दिन पहले ही कोविड नाइन्टीन प्रभावितों की संख्या भारत में चालीस लाख तक पहुंच गई थी। वहीं महज ग्यारह दिनों में यह आंकड़ा पचास लाख के पार पहुंच गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार कुल मिलाकर भारत में प्रभावितों की संख्या पचास लाख बीस हजार तीन सौ साठ पर पहुंच गई है। वहीं अब तक कोविड नाइन्टीन की वजह से बयासी हजार छियासठ लोगों की जान जा चुकी है। वहीं पूरे भारत में उनचालीस लाख बयालीस हजार तीन सौ इकसठ प्रभावित ठीक होकर घर वापस लौट चुके हैं। वहीं नौ लाख पंचानवे हजार नौ सौ तैंतीस मामले फिलहाल सक्रिय हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आगामी विधानसभा चुनाव में दागी छवि वाले नेताओं को टिकट देना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।